वीडियो में हम Ganga river यानी गंगा नदी पर संस्कृत भाषा में निबंध देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गंगा नदी पर संस्कृत भाषा में निबंध। गंगा जो शब्द है उसको सही तरीका है लिखने का, कुछ इस प्रकार लिखते हैं संस्कृत में। जो आप बाहर देख रहे होंगे थंबनेल में वैसा नहीं, कुछ इस प्रकार यही सही तरीका है। तो आपको इसी तरह लिखना है संस्कृत भाषा में Ganga river. हालांकि कुछ प्राइवेट स्कूल हैं जहाँ पे वैसे भी लिख दिया जाता है, आपका टीचर जैसा बोले वैसा ही माने, लेकिन संस्कृत के हिसाब से ऐसा ही लिखना सबसे सही माना जाता है। और आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इसी तरीके से ज़रूर लिखें, और बोर्ड एग्ज़ाम है तो इसी तरह से लिखना ही चाहिए। नेक्स्ट है गंगा नदी भारत से पवित्र नदी मन्यते। मन्यते यानी माना जाता है, तो गंगा नदी को भारत की पवित्र नदी माना जाता है। एषा यानी ये उत्तर हिमालयात निर्गत्य पूर्व दिशि बंग प्रांतम गत्वा सागरे मिलती। उत्तर दिशा में ये हिमालय से निर्गत्य निकलती है और पूर्व दिशा में जो बंगाल की खाड़ी है बंग प्रांत जाकर ये सागर में मिलती है। नेक्स्ट है इयम यानी ये भारत से कृषि क्षेत्र सिंचती, ये भारत की कृषि क्षेत्र को सींचती है। तत् सस्य सस्यामलम यानी जो इंटरक्रॉपिंग होती च करोति। भारतीया यानी भारत की हरिद्वारात गंगा जलम अन्य स्व स्व गृहेषु रक्षति। जो भारत के हरिद्वार है वहाँ से गंगा जल। गंगा धार्मिक महत्वम अपि अस्ति। जो गंगा है, गंगा माता कहा जाता है, आपने सुना होगा, तो इसका धार्मिक महत्व अपि यानी भी अस्ति यानी है, इसका धार्मिक महत्व भी है। तो I hope आपको ये ऐसे समझ आया होगा। So at last thanks for watching the video. Please इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।